सबसे पहले हम कांस्टेबल, फायरमैन और स्पेशल सिक्योरिटी फोर्स यानी SSF vacancy details check करेंगे। अगर हम टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। अगर हम कांस्टेबल की बात करें तो कांस्टेबल के लिए इकतालीस हज़ार आठ सौ ग्यारह पोस्ट रखी गई है। फायरमैन की बात करें तो फायरमैन के लिए एक हज़ार सात वैकेंसी रखी गई है। पीएससी की बात करें तो पीएससी के लिए आठ हज़ार पाँच सौ चालीस वैकेंसी रखी गई है। स्पेशल सिक्योरिटी फोर्स यानी एसएसएफ की बात करें तो एसएसएफ के लिए तेरह हज़ार इकतालीस वैकेंसी रखी गई है। टोटल पोस्ट की बात करें तो हमारा टोटल नंबर ऑफ पोस्ट बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। अगर हम एसएसएफ नई भर्ती 2023 सिलेक्शन मोड की बात करें तो हमारा मोड ऑफ सिलेक्शन सबसे पहले हमें रिटन एग्जाम देना है, उसके बाद फिजिकल टेस्ट देना है, उसके बाद मेडिकल देना है, उसके बाद मेरिट फाइनल मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा, उसके बाद हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। अगर हम एसएसएफ फायरमैन और कांस्टेबल नई भर्ती 2023 एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो हमारा application fees general OBC EWS candidates के लिए चार सौ रुपये की फ़ीस रखी गई है। अगर हम एससी एसटी कैंडिडेट्स की बात करें तो एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए भी चार सौ रुपये की फ़ीस रखी गई है। अगर हम पेमेंट मोड की बात करें तो हमारा पेमेंट मोड ऑनलाइन मोड रखा जाएगा, यानी आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग किसी भी माध्यम से आप अपना फ़ीस पे कर पाएंगे। अगर हम एसएसएफ नई भर्ती 2023 vacancy डिटेल्स चेक करें, अगर हम ऑर्गेनाइजेशन नेम की बात करें तो हमारा ऑर्गेनाइजेशन नेम उत्तर प्रदेश पुलिस यानी यूपी पुलिस के तरफ से वैकेंसी निकाली गई है। टाइप ऑफ एम्प्लॉयमेंट की बात करें तो हमारा type of employment government job होने वाली है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो हमारा टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। जॉब लोकेशन की बात करें तो हमारा जॉब लोकेशन उत्तर प्रदेश रखा गया है, यानी उत्तर प्रदेश जॉब लोकेशन है। अगर हम पोस्ट नेम की बात करें तो हमारा post name constable PSC fireman SSF के लिए भर्ती निकाली गई है। अप्लाई मोड की बात करें तो हमारा अप्लाई मोड ऑनलाइन मोड रखा जाएगा, यानी इंडिया के सभी कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए ऑनलाइन ही आवेदन कर पाएंगे। अगर हम UP police constable qualification details देखें तो सबसे पहले अगर हम क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आपने इंडिया के किसी भी बोर्ड से दसवीं या बारहवीं पास की है तो ही आप इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर हम UP police required age limit की बात करें तो हमारा एज लिमिट, अगर हम मिनिमम एज लिमिट की बात करें तो 18 साल रखा गया है। मैक्सिमम एज लिमिट की बात करें तो हमारा मैक्सिमम एज लिमिट तेईस साल तक रखा गया है, यानी 18 साल से लेकर 23 साल तक के सभी कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। एज रिलैक्सेशन की बात करें तो आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा गवर्नमेंट के रूल के according. S C S T candidates के लिए पाँच साल और ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए तीन साल की छूट दी जा सकती है। अगर हम यूपी पुलिस नई भर्ती 2023 सैलरी पैकेज की बात करें तो सबसे पहले पार्टिकुलर्स की बात करें, अगर हम ग्रेड पे की बात करें तो ग्रेड पे में आपको सात हज़ार दो सौ रुपये देखने को मिल जाएगा। बेसिक पे की बात करें तो बेसिक पे आपको इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये देखने को मिल जाएगा। अगर हम इन हैंड सैलरी की बात करें तो इन हैंड सैलरी आपको तीस हज़ार से रुपये से लेकर चालीस हज़ार रुपये तक देखने को मिल सकता है। अगर हम यूपी पुलिस नई भर्ती 2023 इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर हम बात करें तो हमारा अगर हम डेट ऑफ सबमिशन की बात करें यानी स्टार्टिंग डेट तो अगस्त फर्स्ट पे आपको देखने को मिल सकती है। अगर हम लास्ट डेट टू अप्लाई की बात करें तो हमारा last date to apply August last तक आपको देखने को मिल जाएगी। अगर हम UP police exam pattern 2023 exam pattern की अगर हम बात करें तो हमारा अगर हम नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो one by four negative marking रखा गया है। टाइम ड्यूरेशन की बात करें यानी एग्जाम टाइम की टू आवर्स आपको एग्जाम टाइम दिया जाएगा। अगर हम मोड ऑफ एग्जाम की बात करें तो ऑफलाइन एग्जाम आपको देना है, O M R O M R based multiple choice question देखने को मिल जाएगा। अगर हम यूपी पुलिस नई भर्ती 2023 सिलेबस की बात करें तो सबसे पहले पार्ट में हमें जनरल अवेयरनेस जनरल नॉलेज के क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा 38 क्वेश्चन 76 मार्क्स के लिए। दूसरे पार्ट्स की बात करें तो जनरल हिंदी के क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा 37 क्वेश्चन 74 मार्क्स के लिए। तीसरे पार्ट्स की बात करें तो न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड के न्यूमेरिकल एबिलिटी के क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा 38 क्वेश्चन 76 मार्क्स के लिए। चौथे पार्ट्स की बात करें तो मेंटल एप्टीट्यूड रीजनिंग एबिलिटी के क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा 37 क्वेश्चन 74 मार्क्स के लिए। अगर हम टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करें तो 150 क्वेश्चन 300 मार्क्स के लिए देखने को मिल जाएगा। अगर हम यूपी पुलिस नई भर्ती 2023 फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट की बात करें तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स हाइट की बात करें तो 152 सेंटीमीटर और मिनिमम वेट की बात करें तो फोर्टी के जी रखा गया है। अगर हम एस सी एस टी कैंडिडेट्स की बात करें तो 147 सेंटीमीटर और मिनिमम वेट की बात करें तो 40 के जी रखा गया है। अगर हम UP police physical efficiency test यानी पीईटी की बात करें तो मेल कैंडिडेट्स के लिए 4.8 किलोमीटर रनिंग रखा गया है। अगर हम टाइम की बात करें तो 25 मिनट टाइम दिया जाएगा। अगर हम फीमेल कैंडिडेट्स की बात करें तो 2.4 किलोमीटर रखा गया है। टाइम की बात करें तो 14 मिनट टाइम दिया जाएगा। अगर आप भी एसएसएफ कांस्टेबल और फायरमैन के पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो मैंने इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया है और भी इसकी कोई नई अपडेट आती है तो मैं इसकी जानकारी आपको नेक्स्ट वीडियो में देने की कोशिश करूंगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।